नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंटरेस्टिंग एक मतलब एक आपके सामने टॉपिक है। इंटरेस्टिंग में क्या है कि आपको ये पता चलेगा कि जो चुनाव आयोग है, जो इलेक्शन कमीशन है, अभी उन्होंने क्या किया है, जितने भी उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं, जितने पाँच राज्यों के अंदर चुनाव है, तो उनके लिए एक राहत पैकेज निकाल दिया। राहत पैकेज कैसे सर? अरे राहत पैकेज ऐसे कि आप ना थोड़ा खर्चा फालतू कर लीजिए, महँगाई ज़्यादा हो गई है तो थोड़ा खर्चा फालतू कर लीजिए। आप खर्चा कितना कर सकते हैं अभी उसके बारे में बात कर रहे हैं। दूसरी इंटरेस्टिंग बात क्या है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि आचार संहिता क्या होती है और आचार संहिता लागू कब होती है और ये खत्म कब होती है, और जब ये लागू हो लागू हो जाती है तो उस दौरान क्या सरकार कर सकती है और क्या सरकार नहीं कर सकती है, तो ये सारी बातें जो हैं वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो चलिए पेटी पेटी मतलब कि क्या कहते हैं, सीट बेल्ट बांध दीजिए। अब बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो भारतीय चुनाव आयोग ने ECI, election commission of India ने Lok Sabha के लिए जो Lok Sabha क्षेत्र है वहां पर उम्मीदवारों के लिए जो खर्च सीमा है, ध्यान रखना किसकी बात हो रही है यहाँ पर, Lok Sabha की बात हो रही है। अभी आते हैं विधानसभा के ऊपर। जो Lok Sabha है वहां पर जो उम्मीदवार है वो कितना खर्च कर सकते हैं, वो चौवन लाख से पहले पहले की जो सीमा थी चौवन लाख और सत्तर लाख, चौवन लाख छोटे राज्यों के लिए, एस लिखता हूँ यानी स्मॉल, और जो सत्तर लाख किनके लिए थी, बिग यानी बड़े राज्यों के लिए, बिग लिख दिया, बी लिख दिया, ठीक है। अब जो छोटे राज्य हैं उनकी जो सीमा है वो चौवन लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है, सत्तर लाख कर दी गई है। और जो बड़े राज्य जहां पर सीमा सत्तर लाख रुपए थी अब वो कितनी कर दी गई है, वो पिचानवे लाख कर दी गई है। अरे सर क्या इतने में इलेक्शन हो जाएगा क्या? अभी अरे धैर्य रखो थोड़ा सा, अभी आएगा दिमाग में, क्या सत्तर लाख में इलेक्शन मतलब कि पिचानवे लाख में इलेक्शन हो जाता है क्या एमपी का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी Lok Sabha संसद की बात हो रही है यहाँ पे। अब अच्छा विधानसभा के लिए क्या है सर? अरे विधानसभा के लिए क्या है, जो छोटे राज्य थे वहां पर बीस लाख रुपए थी, स्मॉल लिख रहा हूँ, और जो बड़े राज्य थे वहां पर कितनी थी, अट्ठाईस लाख थी। अब वो जो छोटे राज्य थे उनके लिए कितनी कर दी गई, अट्ठाईस लाख कर दी गई, और जो बड़े राज्य थे उनके लिए कितनी कर दी गई, चालीस लाख कर दी गई। अरे सर फिर से वही बात, चालीस लाख रुपए में क्या एक उत्तर प्रदेश में इलेक्शन हो जाएंगे क्या? मतलब एक उम्मीदवार चालीस लाख रुपए में उम्मीद मतलब इलेक्शन लड़ सकता है क्या? ये उम्मीदवार के लिए ध्यान रखना, उम्मीदवार के भाई बंधु के लिए नहीं है। अब कल को उम्मीदवार बोले कि भाई मैं तो खर, मैंने तो अपना सिर्फ बीस लाख रुपए खर्च किया है, बीस लाख रुपए खर्च किया है, मैंने तो और बाकी खर्च किया ही नहीं, मैं तो उस, उस उसमें इलेक्शन लड़ा हूँ, बाकी का खर्च भले ही दो करोड़ रुपया हो गया हो, होता तो इतना इतना खर्च है। अरे इतना इतना रुपया तो क्या कहते हैं सरपंची के चुनाव में लग जाते हैं ना, तो ये तो विधायक का चुनाव है तो उसमें तो बहुत ज़्यादा लगने हैं। अब यहाँ पर उन्होंने कहा कि मैंने तो बीस लाख रुपया खर्च किया है, भाई आपको पता है यार रुपया तो बहुत ज़्यादा खर्च हुआ है, कि बाकी का रुपया आया कहाँ से? भाई बाकी का रुपया आया जो विधायक जो थे या फिर जो उम्मीदवार जो थे उनके भाई बंधु, उनके सगे संबंधी, उनके यार दोस्त, उन्होंने खर्च कर दिए। भाई एक तरीके से विधायक जो बंदर ना, विधायक तो बहुत बाद में बनेंगे, जो व्यक्ति उम्मीदवार है, उम्मीदवार के लिए खड़ा है, इलेक्शन में खड़ा हुआ है, वो खर्च नहीं कर सकता, उसकी लिमिट सिर्फ 40 लाख रुपए है, अपनी जेब से सिर्फ वो 40 लाख रुपए निकाल सकते हैं। लेकिन उनके जो यार दोस्त हैं या फिर उनके कोई रिश्तेदार हैं या जान पहचान है, जो भी हैं, आप समझ रहे हो ना किनकी बात कर, वो जो भी हैं वो मतलब कर सकते हैं खर्च, उनके ऊपर कोई लिमिट नहीं है। एक चीज ध्यान रखना, ये विधानसभा के लिए हो गया। अच्छा, वर्ष 2020 के अंदर चुनाव खर्च की सीमा का अध्ययन करने के लिए चुनाव आयोग ने एक समिति का गठन किया था, उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। खैर, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए किन चुनावों, किन राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर, 5 राज्यों के अंदर चुनाव होने वाले हैं। और उत्तर प्रदेश के अंदर 7 फेज के अंदर चुनाव होंगे। 7 फेज बोले तो नहीं, 7 चरणों के अंदर चुनाव होंगे। एक चरण के अंदर तो हो नहीं सकते क्योंकि बहुत ही बड़ा राज्य है, 403 सीटें आती हैं। बहुमत, बहुमत कितने के लिए? 202 के लिए चाहिए। पंजाब में और उत्तराखंड में और गोवा में 14 फरवरी को कह रहे हैं यार वैलेंटाइन बनाओ जरा इलेक्शन कमीशन के साथ। यहाँ पर आपके साथ क्या किया जा रहा है, इन तीनों राज्यों के अंदर इलेक्शन, इलेक्शन कमीशन के द्वारा इलेक्शन घोषित, मतलब कि यहाँ पर वोटिंग होगी 14 फरवरी को। अब यहाँ पर पंजाब में सीटें जो कितनी है विधानसभा की 117, जीतने के लिए 59, 70, उत्तराखंड में जीतने के लिए 36, गोवा में 40, जीतने के लिए कितनी 20, 21। अब यहाँ देखना एग्जम्पशन केस है जिसके अंदर सबसे कम सीटें जो यहाँ पर गोवा के अंदर होगी। अब मणिपुर, मणिपुर में कब हो रहा है? 3 मार्च को। सीटें कितनी है? 60, और यहाँ पर बहुमत कितना चाहिए? 31। क्लियर यहाँ पे। और ये वही बातें जो भी थोड़ी देर पहले हम बोल कर आए हैं। क्लियर यहाँ पे आ जाओ जरा थोड़ा सा और परिचय ले लेते हैं। देखिए 40 लाख रुपया जो है वो बढ़ी हुई जो राशि वो किन के लिए? उत्तर प्रदेश के लिए, उत्तराखंड के लिए, पंजाब के लिए और बस इतनों के लिए ही था। 28 लाख किन के लिए? वो गोवा के लिए, मणिपुर के लिए होगा क्योंकि वो छोटे राज्य हो गए वहां पर। क्लियर। और फिर से वही बात, अब दिमाग में मत लाना कि ये 40 लाख रुपए में इलेक्शन हो जाएगा, हो जाता है, समझो। इससे पहले भी कम थे, उसमें भी हो रहा था, इसमें भी हो जाएगा। ठीक है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण 2020 में 10% की तो ऑलरेडी वृद्धि की गई थी, मतलब इंक्रीमेंट किया गया था। 2014 में भी संशोधन किया गया था इसके ऊपर। क्लियर यहाँ पे। अब ये संशोधन क्यों किया गया था, क्यों बढ़ाते हैं? एक तो रीजन ये है कि जो Inflation अगर वो ज़्यादा हो रहा है, मतदाताओं की संख्या बढ़ रही है, मुद्रास्फीति सूचकांक में वृद्धि हो रही है, तो ये बढ़ा दिए जाते हैं। मुद्रास्फीति सूचकांक यानी Inflation Index का मतलब क्या होता है कि सिंपल भाषा में बोले तो अगर महंगाई बढ़ रही है, महंगाई को देखकर हो रहा है, अरे भैया आज की डेट में तेल 100 के नज़दीक पहुंचा हुआ है, तो आप बात की सोच के देखो, अब सौ रुपये में सौ रुपये लीटर तेल है, वो पहले इतना नहीं होता था, पहले सस्ता होता था, पहले 60 रुपये चलता था, 60 भी क्या 70 रुपये चलता था, तो वहां पर इलेक्शन आसानी से लड़े जा सकते थे। अब थोड़ी महंगाई हो गई है, अब जो उम्मीदवार है उनको कहेंगे यार हमको तो गाड़ी चलाने में बड़ी ही दिक्कत हो रही है, तो क्या करें? तो यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि चलिए कोई ना 40 लाख रुपया खर्च कर लीजिए। ओके, थोड़ी बातें जान लीजिए, ये चुनाव आयोग की बड़ी बातें हैं, आप इनका नाम बता सकते हैं कौन है? खैर मैं ही बता देता हूँ, ये हैं सुशील चंद्रा जी जो चीफ इलेक्शन है हमारे देश के। अब यहाँ पर बात बोली गई है, देखिए अब चुनाव, अब यहाँ पर एक चीज समझने वाली है, आचार संहिता क्या होती है, यहाँ पर समझिए।
जब यहाँ पर इलेक्शन कमीशन आपके सामने या फिर टीवी के ऊपर या फिर रिपोर्टर्स के सामने पेश हो जाए और बातें बोलना स्टार्ट कर दे, क्या कि आपराधिक आरोपियों वाले उम्मीदवारों को उम्मीदवारों का इतिहास बताना होगा, उम्मीदवार ऑनलाइन नामांकन कर भर, कर भर सकेंगे, हर बूथ पर मास्क और सैनिटाइजर की व्यवस्था होगी, चुनाव में धन बल का इस्तेमाल रोका जाएगा। जब इस तरीके की बातें हो रही हों समझ जाओ उसी दिन से, एग्जैक्ट उसी दिन से, उसी वक्त से, उसी क्षण से आचार संहिता लागू हो गई। क्लियर? काम से कब? जब आपके सामने ये रिप्रेजेंट हो जाएं, ऐसी बातें बोलने लग जाएं, क्या ये जो आपके सामने लिखी गई है कि भैया हाँ आपके सामने समझ जाओ उसी टाइम से आचार संहिता लागू हो गई है। अब कब तक चलेगी उसके बारे में बात करेंगे। खैर कुछ बड़ी बातें यहाँ पर है, पांच बड़ी बातें क्या हैं कि सभी चुनाव जो रैलियां होने वाली हैं वो कैसे होंगी, वो मतलब वर्चुअल होंगी, मतलब वर्चुअली चुनाव प्रचार करिए। वर्चुअली जैसे आप मैं पढ़ा रहा हूँ ना, वर्चुअली पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, बस आप मेरी सुंदर शक्ल नहीं देख पा रहे हो, बाकी अपना सब चल रहा है यहाँ पे, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि आप बड़े बड़े टीवी लगा लीजिए, एलईडी एलसीडी जो मर्जी लगाना हो, जिसका ज़्यादा बजट है चालीस लाख रुपए में देख लेना आप, ठीक है। अब कोरोना संक्रमित भी वोट डाल सकेंगे, कैसे डाल सकेंगे भाई? आपको पोस्टल सुविधा दी जा रही है ना, वो आप कर लीजिए, पोस्टल सुविधा को यूज़ कर लीजिए। 16% पोलिंग बूथ बढ़ाए गए हैं, पोलिंग बूथ पर मैक्सिमम जो वोटर्स की जो संख्या है 1200 से लेकर 1500 तक की गई है, और यहाँ पर चुनावी में चुनाव में जो रुपए हैं वो बढ़ा दिए गए हैं, 40 लाख कर दिए गए हैं। एक तो ये चीज़ याद रखना। अब आचार संहिता लागू तो आपको पता चल गई कब होगी, आचार संहिता लागू होगी या नहीं, मॉडल code_of_conduct कब लागू होगा, जिस दिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर आपके सामने मतलब कि टीवी के ऊपर आकर बोल दें कि हाँ हम जो है इन राज्यों के अंदर ये नामांकन स्टार्ट कर रहे हैं, ये आपको इतना इतना आपको उनके बारे में जानकारी देनी होगी, तब से समझ जाओ आचार संहिता लागू होगी, उसी दिन से लागू हो गई। बहुत बड़ा डर लगता है जो पार्टीज होती है ना उनको कि भैया अब तो हमारी कमर कस लो, अब बारी आ गई है मैदान में उतरने की। अब समझो जरा, ये तो हो गई कि भाई किस दिन से लागू होगी, रहती कब तक है? क्या चुनाव आयोग मतलब ये जो आचार संहिता है क्या इलेक्शन होने तक रहती है, वोट डलने तक रहती है, या रिजल्ट आने तक रहती है? सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता, वोटों की गिनती नहीं हो जाती, तब तक तब तक क्या रहते हैं, तब तक आचार संहिता लागू रहती है। और इस वक्त क्या क्या हो सकता है, सरकार क्या क्या कर सकती है और क्या क्या नहीं कर सकती, इसके बारे में बात कर लो। चुनाव चुनावी आचार संहिता में सरकार क्या नहीं कर सकती, देखिए चुनाव क्या नहीं कर सकती, मुख्यमंत्री या मंत्री प्रचार के लिए सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, इंपॉर्टेंट चीज। सरकार किसी अधिकारी या कर्मचारी का ट्रांसफर या पोस्टिंग नहीं कर सकता, बिल्कुल बंद। विज्ञापन जनसंपर्क के लिए सरकारी फंड का इस्तेमाल कर सकती है सरकार, अरे नहीं, ये भी नहीं कर सकती, इसके ऊपर भी पाबंदी। दूसरी चीज, नई योजनाओं की शुरुआत, प्रोजेक्ट का उद्घाटन, शिलान्यास, ये भी नहीं कर सकती। मुख्यमंत्री या मंत्री सायरन वाली गाड़ी का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। सिंपल समझो, सिंपल भाषा में समझो, जो अब नए आ रहे हैं, जो मतलब अपोजिशन में थे वो अब इलेक्शन लड़ रहे हैं, जो सत्ता में जो इलेक्शन लड़ रहे हैं वो सेम इक्वल लेवल पे आ गए हैं। अब यहाँ पर ये सरकार नहीं है, नाम मात्र की एक सरकार रह गई है यहाँ पर, सिंपल भाषा में। क्लियर यहाँ पर। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा बहुत और समझो, ये मैंने अभी आपके सामने Inflation Index के बारे में बताया था। ये क्या होता है, देखिए Inflation Index ये होता है कि जो प्राइस जो थे वस्तुओं के, वो कैसे मापते हैं कि आप इनके अकॉर्डिंग बढ़ा रहे हो, कैसे पता चलता है कि महंगाई होगी, तो वो ये मापते हैं कि आज की डेट में जिन चीज़ों का सम, जो कोई वस्तु है, माने कोई ए वस्तु है, वो 2022 में उसका रेट क्या चल रहा है और 2021 में उसके रेट क्या था। एक तो ये चीज़ मापेंगे कि भैया कितना बढ़ गया है उसके अकॉर्डिंग, तो उस चीज़ के अकॉर्डिंग देखा जाता है। दूसरी चीज़ inflation, cost Inflation Index 75% होता है कहाँ का, जो एवरेज लिया जाता है, जो Consumer Price Index होता है, जो अर्बन क्षेत्र का एक एवरेज लिया जाता है। Consumer Price Index बोले तो कि भैया वही सेम टू सेम मैंने कहा ना कि एक साल के अंदर मापा जाता है कि एक एक वस्तु जो थी उसका दाम कितना था एज कंपेयर टू पिछले साल के अकॉर्डिंग, तब वो चीज़ें बढ़ाई जाती हैं। तो ये हो गया आपके सामने एक सिंपल भाषा में, यानी महंगाई कितनी बढ़ रही है उसके अकॉर्डिंग वहां पर कर दिया जाता है। अब आपके सवाल, आपके दिमाग में एक सवाल ये बार बार उठ रहा होगा, अरे माना कि उन्होंने किसी और से रुपया लेके लगवा दिया, अपने भाई बंधु से लगवा दिया उम्मीदवार ने रुपया, तो अगर वो खुद अगर 40 लाख से ऊपर क्रॉस कर जाए तो क्या होगा? अरे सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ऊपर रोल अगर वो कर जाए तो इनके ऊपर क्या होता है, तो ध्यान रखना एक हमारे देश में एक एक्ट चलता है, एक्ट क्या है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951, उसकी धारा, उसका सेक्शन है 77, उसमें यह बात बोली गई है अगर, अगर ऐसा हुआ, अगर आपके पास एविडेंस है, आपने एविडेंस दे दिया तो ऐसा हुआ, तो यहां पर जो उम्मीदवार हैं उनकी उम्मीदवारी खत्म की जा सकती है, 3 साल तक वो चुनाव ही नहीं लड़ पाएंगे। समझ रहे हो, विधायक तो मतलब बन ही, मतलब 3 साल के लिए विधायक गए भाई, वो 3 साल के लिए तो चुनाव ही नहीं लड़ पाएंगे। अब उसके अलावा क्या होगा कि अगर उन्होंने, अब ये चेक करते हैं क्या नहीं करते हैं कि सर, अरे बेशक करते हैं, जब चुनाव हो गए तो चुनाव होने के बाद 30 दिन के अंदर अंदर बताना होता है कि उम्मीदवार को उन्होंने कितना रुपया खर्च किया, और उसके लिए एक अलग अकाउंट बनाना पड़ता है, सारी चीजें वो मेंटेन करके रखनी पड़ती हैं कि आप बताइए आपने कितना रुपया खर्च किया है। क्लियर यहाँ पर? अच्छा, इलेक्शन कमीशन के द्वारा व्यय सीमा चुनाव के दौरान किए जाने वाले वैध खर्च के लिए निर्धारित, निर्धारित है, क्योंकि चुनाव में बहुत सारा एक, एक तरीके से आपको पता है कि क्यों किया गया है, बहुत सारा एक इलीगल मनी यहाँ पर आ जाती है। और यहाँ पर बोला जाता है कि एक तर्क ये दिया जाता है कि चुनाव में आपने जो सीमा बोली है एक्चुअल में उससे ज़्यादा रुपया खर्च हो रहा होता है, और अभी भी हो रहा है, भले ही 40 लाख कर दिया, इससे ज़्यादा खर्च होगा, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा। दूसरी बात ये, जो राजनीतिक पार्टी है उनको 90 दिनों के अंदर हिसाब देना होता है कि इलेक्शन कमीशन को आपने कितना पैसा खर्च किया है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक तरीके का भ्रष्टाचार रोकने के लिए बात की जा रही है कि आप रोक पाएंगे इससे। खैर इसके बारे में बात करेंगे हम। अब कुछ रिकमेंडेशन जो एक स्टेट फंडिंग है कि देखिए जो एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास पैसे नहीं है तो वहां पर क्या कंडीशन हो कि भाई उनको अगर चुनाव लड़ना हो तो भाई वहां पर स्टेट फंडिंग होती है, उनको पैसा दिया जा सकता है सरकार की तरफ से। अब कुछ शर्तें उनके ऊपर देख लेते हैं। एक इंद्रजीत गुप्ता समिति 1998 में आई थी, उन्होंने ये सजेस्ट किया था कि जो फंडिंग है वो दी जा सकती है ताकि एक लेवल प्लेइंग भर सके। भाई एक तो बहुत ज़्यादा काफ़ी मजबूत पार्टी है, उसके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, एक कमज़ोर पार्टी है उसके पास नहीं है, तो उसको मतलब एक तरीके का लेवल प्लेइंग करने के लिए वहां पर उनको फंडिंग की जा सकती है सरकार की तरफ से। एक तो चीज़ ये ध्यान रखनी है।
यह भी सिफारिश की गई राज्य द्वारा यह धन केवल मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय, मतलब कि ऐसे नहीं कि कोई भी आया उसने अपने कहा कि मैंने भी एक पार्टी बना ली है, भाई नहीं, ऐसे नहीं, राष्ट्रीय राज्य दलों को ही उनको मतलब ये स्टेट फंडिंग दी जाएगी। एक तो चीज़ ये ध्यान रखना, क्लियर यहाँ पे। अब यहाँ पर स्टेट फंडिंग में क्या आता है, ऐसा नहीं है कि पैसा पकड़ा दो, नहीं भैया, फ्री सुविधाएं दे दो, मुफ्त सुविधाएं दे दो उनको, कि एक तो चीज़ ये ध्यान रखना है। अब दूसरी चीज़ ये होती है, एक आता है विधि आयोग की रिपोर्ट 1999, यानी लॉ कमीशन रिपोर्ट 1999 में ये हुआ था कि आप जो दे रहे हो वो एक तरीके के डिजायरेबल रखिए, बशर्ते कि भाई राजनीतिक जो दूसरी आप किसी को ये आर्थिक सहायता दे रहे हो वो किसी और से आर्थिक सहायता नहीं ले रहा हूं कि आपसे स्टेट फंडिंग भी ले रहा है, साथ ही साथ कोई और भाई बंधु भी लगा हुआ है उसको फंडिंग करने, ऐसा नहीं है, लेना है तो एक बंदे से लो, ऐसा नहीं है कि भाई आप दोनों से ले रहे हो। अच्छा, संविधान के कामकाज की समीक्षा के लिए एक यहां पर national commission to review the working of the constitution 2000, ये क्या गया था, इसने इस विचार का समर्थन नहीं किया था। पहले तो कहा था कि एक, एक, आप एक, एक स्ट्रक्चर बनाइए, फ्रेमवर्क तैयार करिए, ऐसा नहीं कि हर कोई, हर कोई पार्टी को आप पैसे दे रहे हो, ऐसा नहीं है, आप हर किसी को मतलब फंडिंग कर रहे हो, ऐसा नहीं करना, एक पहले उसके लिए एक स्ट्रक्चर बनाइए, क्लियर यहाँ पे। अब क्या करना है, राज्यों द्वारा चुनाव की फंडिंग, एक ही वही बात हो रही है कि भाई इससे क्या हो सकता है, एक फ़ायदा ये हो सकता है कि चुनावों द्वारा अगर स्टेट फंडिंग कर रही है तो एक तरीके की ट्रांसपेरेंसी आती है, आप किसी और से पैसा नहीं ले सकते, सरकार ने ही पैसा दिया कि उतने ही पैसे का यूज़ करना है, तो एक लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाता है, वहाँ पे भ्रष्टाचार नहीं होता, ट्रांसपेरेंसी आ जाती है। खैर ये चीज़ें होने वाली है नहीं अब, क्योंकि <laughs> पार्टी जो है यहाँ पर ये सब चीज़ें करने के लिए उम्मीदवार ही जो है विधायक बन के, सांसद बन के आगे जा रहे होते हैं, और वो इन चीज़ों के ऊपर करेंगे नहीं, क्योंकि आने वाले टाइम में वो अपोजिशन में हो सकते हैं जो आज सत्ता के अंदर है, तो वो सब चीज़ें करने वाले हैं नहीं। तो ये तो था आज का एक Election कमीशन के ऊपर जो जहाँ पर पैसे इंक्रीज़ किए गए हैं। आई होप सो आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ में आई हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें चैनल को, और सब्सक्राइब कर ले चैनल को, ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो। और साथ ही साथ आपको ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया मिलेगा, पीडीएफ का एक आपको डाउनलोड करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.